हेलो स्टूडेंट, आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट रिएक्शन 12th की, 12th chemistry की, जिसका नाम है CARBYLAMINE REACTION. CARBYLAMINE में क्या होता है, हम प्राइमरी एमीन लेते हैं। Primary amine RNH2 is the primary amine. It is react with chloroform and alcoholic KOH। ये कि मोस्ट आईएमपी रिएक्शन है प्राइमरी एमीन की, क्लोरोफॉर्म की। When primary amine is treated with chloroform and alcoholic KOH, then a pungent smelling substance alkyl isocyanide is formed. Alkyl isocyanide is formed. This reaction is called CARBYLAMINE reaction. देखिए बहुत ही इजी रिएक्शन है, हम समझते हैं यहाँ से क्या होगा बेटा। 3K and 3Cl, अब जानते हैं K और Cl बचपन का प्यार, KCl बाहर हो जाएगा। यहां से हमको दिख रहा है कि 2H and 1H, 2 and 1, 3H and thrice OH, 3H 3OH thrice H2O। अब जो रिमेनिंग है उसको हम फिर से राइट करेंगे, तो रिमेनिंग जो है उसकी बात करते हैं RNC, RNC, alkyl isocyanide is formed. ये पंजेंट स्मेल होता है, इसकी दुर्गंध होती है। जब प्राथमिक एमीन की क्रिया क्लोरोफॉर्म और एल्कोहलिक KOH के साथ कराई जाती है तो अत्यंत दुर्गंध युक्त पदार्थ एल्किल आइसोसाइनाइड का निर्माण होता है या आइसोसाइनाइड का निर्माण होता है। इस अभिक्रिया को हम क्या बोलते हैं, कार्बिल एमीन। ये जो सब्सटेंट है ये इसको बोलते हैं कार्बिल एमीन, इसलिए रिएक्शन को भी कार्बिल एमीन रिएक्शन कहा जाता है। ये जो रिएक्शन है इसके थ्रू हम प्राइमरी एमीन और क्लोरोफॉर्म का टेस्ट कर सकते हैं, इसलिए इसको कहा जाता है आइसोसाइनाइड टेस्ट, आइसोसाइनाइड परीक्षण। अब यहां आर के प्लेस पर क्या आ सकता है, methyl amine CH3NH2 plus chloroform plus thrice KOH, KOH के ब्रैकेट में हम अल्कोहलिक राइट करेंगे। Then वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, 3K 3Cl बाहर, थ्राइस H thrice OH बाहर, thrice KCl thrice H2O and CH3NC, methyl isocyanide is formed. MIC, methyl isocyanide, नाम याद है? मिक कहीं सुना है आपने? भोपाल ट्रेजेडी जो हुई थी 2 और 3 दिसंबर 1984, भोपाल में गैस का रिसाव हुआ था, वो यही थी मिथाइल आइसोसाइनाइड मिक। तो ये फॉर्म होती है। अब अगर हम यहां पर C6H5NH2 ले ले, then it is called aniline. When aniline is treated with chloroform CHCl3 and alcoholic KOH, फिर से वही होगा बेटा, 3K 3Cl thrice KCl। H देखो जरा, H H 2H 2 + 1 3H 3OH thrice OH। और अब हमको यहां पर क्या मिलेगा, C6H5NC, phenyl isocyanide is form. Phenyl isocyanide भी बोलते हैं, फेनिल आइसोसाइनाइड भी बोलते हैं। A pungent smelling substance, phenyl isocyanide is formed. This reaction is called carbylamine reaction. Thank you.